देवरी से हमारे संवाददाता प्रशांत जोशी की रिपोर्ट। दिव्यांग युवक को नहीं मिला किसी भी सरकारी योजना का लाभ, तिल तिल कर मरने को मजबूर। एक दिव्यांग पति का सहारा बनी कलयुगी पत्नी। शादी के पंद्रह दिन बाद पति के साथ घटना घटी, उसे जीवन भर के लिए पलंग पर रख दिया, लेकिन पत्नी ने हिम्मत नहीं हारी और पति के लिए सावित्री और सती अनसुईया से कम नहीं हुई। यह कलयुगी नहीं, कलयुगी नारी है। रायसेन से हमारे संवाददाता प्रशांत जोशी की स्पेशल रिपोर्ट। रायसेन जिले के देवरी तहसील का मामला, जहां बिजली विभाग में मजदूरी करने का काम करता था और जरा सी गलती से जिंदगी बिस्तर पर आकर सिमट गई। उसकी पत्नी और परिवार उसका सहारा बना हुआ है। दिव्यांग को ना तो शिवराज सरकार से कोई लाभ मिला और ना ही मोहन सरकार से लाभ मिलने की उम्मीद है। मामला है देवरी तहसील के ग्राम पंचायत इटुआ का, इटुआ के टपरिया टोला का, जहां अरविंद आदिवासी, जिसकी उम्र 24 वर्ष थी, उस समय बिजली विभाग में 400 रुपया दिन की दिहाड़ी मजदूरी का काम करता था और वहीं 2017 में इस विभाग में काम किया करता था। बाकी का 2019 में वह बिजली विभाग में बिजली ठीक कर रहा था। इसी दौरान वह खंभे से गिर गया, जिससे उसकी रीढ़ की हड्डी टूट गई और कमर के नीचे का हिस्सा पूरी तरह से शून्य हो गया। उस समय काम कर रहे एक साथी मजदूर की मौके पर मौत हो गई थी, जिसकी भरपाई ना तो बिजली विभाग के ठेकेदार चंद्रभान खूते ने की और ना ही सरकार ने। और वो उसके आते ही परिवार वालों ने न्याय की गुहार लगाते रहे। उसको ना तो न्याय मिला और ना ही किसी प्रकार का मुआवजा उसके घर वालों को मिला। उसकी घटना की नई नवेली पत्नी मजदूरी कर अपने पति धर्म का पालन कर गुजर बसर कर रही है। ना तो पंचायत से कोई लाभ मिला है और ना ही सरकार से। कच्चे मकान में झोपड़ी में रहकर उम्मीद लगाए बैठा है। आज तक ये दिव्यांग व्यक्ति और उसकी पत्नी ने गुहार लगाई है। वहीं ठेकेदार कुछ मदद करता तो शायद कुछ हद तक पीड़ित को लाभ मिल जाता, पर ठेकेदार ने भी अपने हाथ खींच लिए थे। देवरी से हमारे संवाददाता प्रशांत जोशी की रिपोर्ट।